नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग सभी। मैं doctor Durgesh Malvi new Atulya academy के ऑफिशियल ऐप पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम जो चर्चा करने वाले हैं वो चर्चा रहेगी हमारी आदिकाल से संबंधित। चूंकि आदिकाल से संबंधित कुछ प्रश्नों की चर्चा हमने कल की थी और इसी श्रृंखला में आज हम पुनः आदिकाल के उन प्रश्नों की चर्चा करने वाले हैं जो कभी ना कभी कहीं ना कहीं अन्य राज्यों में हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। साथ ही साथ हम उनकी भी चर्चा करने वाले हैं जो प्रश्न विगत वर्षों में बन चुके हैं और आने वाले समय में भी बनने की उम्मीद है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरुआत करते हैं हिंदी साहित्य में आदिकाल की। और ममता जी नमस्कार, निर्मल जी, लोकेश जी सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। चलिए तो शुरुआत करते हैं हम। चूंकि मैं आपको बता देता हूं कि वर्ग दो की जो ऑफलाइन बैच है हमारे यहाँ पे न्यू अतुल्य पर पंद्रह जुलाई से स्टार्ट हो रही है और जिसका जो समय है वो बारह से दो रहेगा। साथ ही साथ वो चाहे विज्ञान विषय से संबंधित हो, वो सामाजिक विज्ञान विषय से संबंधित हो या गणित विषय से संबंधित हो, ऑफलाइन क्लासें आपकी चल रही है। साथ ही साथ आप ऑनलाइन कोर्स भी परचेस कर सकते हैं जो मिनिमम मूल्य में आपको प्रोवाइड हो जाएगा, जिसकी वैलिडिटी एक वर्ष से लेके कुछ कोर्सों की दो वर्ष तक भी रखी गई है। ठीक है, मिनिमम चार्ज में आप जैसे प्रज्वलित बैच हमारा चल रहा है, ठीक है, रेलवे आरपीएफ कांस्टेबल का, साथ ही एमपी पीईटी जो है से संबंधित वर्ग दो टीईटी सामाजिक विज्ञान जिसका नाम गंभीर बैच है, मुख्य परीक्षा के लिए साइंस का उन्नति बैच चल रहा है, साथ ही साथ स्पेशल इंग्लिश की क्लास आपकी भी चल रही है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से हम जो चर्चा कर रहे हैं वो आदिकाल से संबंधित प्रश्नों की चर्चा कर रहे हैं। एक बार पुनः सभी का स्वागत है, दिनेश जी, ममता जी, लोकेश जी, निर्मल जी। चलिए तो शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। चूंकि पहला प्रश्न आप स्लाइड पर देख रहे हैं, साहित्य का इतिहास जनता की चित्तवृत्ति का इतिहास है, यह कथन किसका है? साहित्य का इतिहास जनता की चित्तवृत्ति का इतिहास है, यह कथन किसका है? विकल्प ए डॉक्टर रामकुमार वर्मा, विकल्प बी हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, विकल्प सी गणपति चंद्र गुप्त जी और विकल्प डी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। ठीक है, फटाफट उत्तर बता दीजिए। तो साहित्य का इतिहास जनता की चित्तवृत्ति का इतिहास है, यह कथन किसने कहा? तो यह कथन कहा आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने।
विकल्प का उत्तर है डी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। चलिए आगे बात करते हैं, बढ़ते हैं आगे, दूसरा प्रश्न देखते हैं। इतिहास के प्रति भारतीय दृष्टिकोण किस प्रकार का रहा? इतिहास के प्रति जो भारतीय दृष्टिकोण है वो किस प्रकार का रहा? विकल्प ए आदर्शमूलक एवं अध्यात्मवादी, विकल्प बी वस्तुपरक, विकल्प सी तथ्यपरक और विकल्प डी सत्यवादी। तो इस प्रकार से दोस्तों प्रश्न क्रमांक जो दो आप देख रहे हैं इसमें इतिहास के प्रति भारतीय जो दृष्टिकोण रहा है वो आपका ए उत्तर है, आदर्शमूलक एवं अध्यात्मवादी रहा है, आदर्शवादी एवं अध्यात्म। ठीक है, तो आदर्शमूलक एवं अध्यात्मवादी जो भारतीय दृष्टिकोण साहित्य का रहा है ये हमें देखने को मिलता है। तो विकल्प इसका ए उत्तर सही था। हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य की भूमिका पुस्तक के लेखक कौन है? हिंदी साहित्य की भूमिका किसकी पुस्तक है? चूंकि जब हमने शुरुआत करी थी तब भी ये प्रश्न आ चुका था, अभी आपको याद हो गया होगा। A doctor Nagendra, B Hazari Prasad Dwivedi, C Rahul Sankrityayan ji, D Vishwanath Prasad Mishra. ठीक है, बताइए दिनेश जी, ममता जी, लोकेश जी, निर्मल जी, बोलिए। तो हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य की जो भूमिका है इसका लेखन किया हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। तो इस प्रकार से हिंदी साहित्य की भूमिका हो या हिंदी भाषा का उद्भव हुआ, हिंदी साहित्य का इतिहास हो, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की पुस्तकें हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया? इस प्रश्न को पहले भी हम देख चुके थे। हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया? A Ramchandra Shukla, B George Grierson, C Garcia C, D Shiv Singh Sengar. तो चूंकि ये पहले से ही आपको प्रश्न पता होगा कि अठारह सौ उनतालीस 1839 में गार्सा दा तासी ने फ्रेंच भाषा में हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा की शुरुआत की और पुस्तक उन्होंने लिखी इस्तवार द ला लिटरेट्यूर एंदोई हिंदुस्तानी। उत्तर है आपका सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। जय जिनेन्द्र, अंकित जी, अजीत जी, आवाज ठीक ठाक आ रही है ना सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ का नाम बताइए। ये सबसे सरल प्रश्न है। हिंदी साहित्य का इतिहास इनकी पुस्तक है जो कि उन्नीस सौ उनतीस में इन्होंने लिखी। तो हिंदी साहित्य का अतीत, रस मीमांसा, हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, ठीक है, ठीक है, ठीक है अजीत जी। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ का नाम है हिंदी साहित्य का इतिहास, जो कि उन्होंने 1929 में लिखा, उन्नीस सौ उनतीस में लिखा था। तो पांच का जो उत्तर है वो प्रश्न क्रमांक पांच का ए। प्रश्न क्रमांक छह स्लाइड पर आप देख रहे हैं, इनमें से असत्य, असत्य कथन कौन सा है? इनमें से असत्य कथन कौन सा है? तो शुक्ल जी का इतिहास ग्रंथ सन उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ, सही है। गारसादा तासी हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रथम लेखक है, यह भी सही है। शिव सिंह सरोज में लगभग एक हजार कवियों का जीवन वृत्त है, यह भी सही है। हिंदी साहित्य का आदिकाल पुस्तक जो है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने लिखी। इस प्रकार से जो असत्य कथन है वो है आपका डी। तो इस प्रकार से उत्तर भी इसका क्या हो गया, डी हो गया, जो कि असत्य कथन है, क्योंकि हिंदी साहित्य का इतिहास हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की पुस्तक है, ना कि डॉक्टर नगेंद्र की। तो इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक छठे का उत्तर है डी, हिंदी साहित्य का आदिकाल हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की पुस्तक है।
चलिए आगे चर्चा करते हैं। लोकेश जी, निर्मल जी, अजीत जी, लता जी, नमस्कार लता जी। अजीत जी क्या कह रहे हैं? चलिए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक सातवां, इनमें से अशुद्ध जोड़ा छांटी, गलत जोड़ा छांटना है, कौन सा है? राजस्थानी भाषा और साहित्य का लेखन आपके मोतीलाल मेनारिया जी ने किया। तो राजस्थानी भाषा और साहित्य जो पुस्तक है वो मोतीलाल मेनारिया जी की है। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त जी की है। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास जॉर्ज ग्रियर्सन नहीं, और शिवसी सरोज शिवसी सेंगर की पुस्तक। तो असत्य कथन जो है इसमें से सी जो है ये सही विकल्प नहीं है। इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक सात का उत्तर सी हुआ कि राजस्थानी भाषा और साहित्य का लेखन मोतीलाल मेनारिया जी ने किया। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त की पुस्तक है, शिव सिंह सरोज शिव सिंह सेंगर की है। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास जॉर्ज ग्रियर्सन ने नहीं लिखा, जबकि जॉर्ज ग्रियर्सन ने पुस्तक लिखी है the modern vernacular literature of Hindustan, the modern vernacular literature of Hindustan. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ आप स्लाइड पर देख रहे हैं। हिंदी साहित्य के सर्वप्रथम इतिहास ग्रंथ का रचना काल क्या है? ए विकल्प 1883, अठारह सौ तिरासी ईस्वी, बी विकल्प 1750, 1750 ईस्वी, सी विकल्प 1839, अठारह सौ उनतालीस ईस्वी और डी विकल्प 1929, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी। तो हिंदी साहित्य के सर्वप्रथम इतिहास ग्रंथ का जो रचना काल था, जो समय था, वो था अठारह सौ उनतालीस, 1839 ईस्वी। अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में ही आपके गारसादा तासी ने, तासी साहब ने पुस्तक लिखी इस्तवार द ला लिटरेचर एंदो हिंदुस्तानी, ये फ्रेंच भाषा की पुस्तक थी, अठारह सौ उनतालीस में लिखाई थी। इस्तवार द ला लिटरेचर एंदोई हिंदुस्तानी। विकल्प सी आपका सही। हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखाया? फ्रेंच। अंग्रेजी में तो the modern vernacular literature of Hindustan लिखाया था, जो कि तीसरे क्रम पर है। हिंदी में शिव सिंह सेंगर ने लिखा, जो कि 1913 में लिखा। ठीक है, इस प्रकार से हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखाया? तो फ्रेंच भाषा में लिखाया, वही जिसकी चर्चा हमने पूर्व प्रश्न में की है, गारसादा तासी। तो प्रश्न क्रमांक नौ का विकल्प सही है डी। आगे हम चर्चा कर रहे हैं प्रश्न क्रमांक दस। उस इतिहास ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें लगभग पांच हजार कवियों का विवरण संकलित है। उस इतिहास ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें लगभग पांच हजार कवियों का विवरण संकलित है। विकल्प ए मिश्र बंधु विनोद, विकल्प बी शिव सिंह सरोज, विकल्प सी हिंदी साहित्य का अतीत और विकल्प डी हिंदी साहित्य का इतिहास। कौन सा उत्तर है इस प्रकार से बोल दीजिए। विकल्प मिश्र बंधु विनोद। ये मिश्र बंधु तीन भाई थे, गणेश बिहारी मिश्र, सुखदेव बिहारी मिश्र और श्याम बिहारी मिश्र। गणेश बिहारी मिश्र, सुखदेव बिहारी मिश्र और श्याम बिहारी मिश्र। ठीक है, तो इस प्रकार से ये तीनों भाइयों ने मिलकर मिश्र बंधु वो ने मिश्र बंधु विनोद पुस्तक लिखी, जिसमें पांच हजार कवियों का जीवन वृत्त है। ठीक है, इस प्रकार से उत्तर इसका ए सही है।
हिंदी वीर काव्य के रचयिता कौन है? हिंदी वीर काव्य के रचयिता कौन है? विकल्प ए रामनरेश त्रिपाठी, विकल्प बी आचार्य चतुरसेन, विकल्प सी टीकम सिंह, विकल्प डी रामविलास शर्मा। हिंदी वीर काव्य के रचयिता, ठीक है। अरे अरुण भाई आओ। चलिए अगला प्रश्न आप देख रहे हैं, हिंदी वीर काव्य के रचयिता कौन है? इसका उत्तर है सी टीकम सिंह। चल रही क्लास वो कहां
रेड रेड दिख रहा है फर्स्ट में
और वो बोर्ड वही वैसे आ रहा वापस।
अपन चेंज कर देंगे, चेंज तो हो रहा नहीं हो रहा।
हम्म। देखिए प्रश्न क्रमांक बारहवां, ग्यारहवें का प्रश्न उत्तर इसका सी था। बारहवां प्रश्न, नागरी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य के वृहद इतिहास को कुल कितने खंड है? विकल्प ए बारह, विकल्प बी अठारह, विकल्प सी पंद्रह, विकल्प डी दस। तो नागरी प्रचारणी सभा जिसकी स्थापना 1893 में हुई थी काशी में, इसको हटा दो, तो अठारह अध्याय इसके कितने? ध्यान देना, तो नागरी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य के वृहद इतिहास के कुल कितने खंड है? अठारह खंड है। ये जो नागरी प्रचारणी सभा है इसकी स्थापना 1893 में हुई और इसका मुख्यालय काशी में रखा गया। तो अठारह सौ तिरानवे में काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई, मुख्यालय काशी है और इसने अभी तक हिंदी साहित्य के वृहद इतिहास के अठारह खंड प्रकाशित कर दिए।
कविता कौमुदी के रचयिता कौन थे? कविता कौमुदी के रचयिता कौन है? ध्यान दे, कविता कौमुदी के रचयिता कौन है? विकल्प ए श्याम सुंदर दास, विकल्प बी रसखान, यानी कि इनका वास्तविक नाम सैयद इब्राहिम है, विकल्प सी सूर्यकांत शास्त्री, विकल्प डी राम नरेश त्रिपाठी। कविता कौमुदी के रचयिता है राम नरेश त्रिपाठी। कौन है? राम नरेश त्रिपाठी। ठीक है, राम नरेश त्रिपाठी। हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? अजीत कुमार और लोकेश जी, क्या चर्चा कर रहे हो? तुम पढ़ रहे हो कि बस बात कर रहे हो? लोकेश जी, हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? ए विजयेंद्र स्नातक, B doctor Nalin Lochan Sharma, C doctor Namvar Singh, D doctor Vinay Mohan. चलिए उत्तर बताइए आप दोनों, क्या उत्तर इसका? दिनेश जी, लोकेश जी, निर्मला जी, लता जी, बोलिए उत्तर बताइए क्या है? डॉक्टर नलिन विलोचन शर्मा। तो हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन जो पुस्तक है वो है डॉक्टर नलिन विलोचन शर्मा जी। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, इनमें से कौन सी पुस्तक हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की नहीं है? हिंदी साहित्य की भूमिका है, रीति काव्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास। इस प्रकार से रीति काव्य की भूमिका हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की पुस्तक नहीं। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने हिंदी साहित्य की भूमिका लिखी, हिंदी साहित्य का आदिकाल लिखा, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास लिखा। रीति काव्य की भूमिका पुस्तक उनकी नहीं। तो इस प्रकार से विकल्प जो बी उत्तर आपका सही है प्रश्न क्रमांक पंद्रह का।
इनमें से कौन सा नाम आदिकाल के लिए नहीं दिया गया? इनमें से कौन सा नाम आदिकाल के लिए नहीं दिया गया? ध्यान देना, आदिकाल वीरगाथा काल को कहा जाता है, चारण काल वीरगाथा काल को कहा जाता है, सिद्ध सामंत युग वीरगाथा काल को कहा जाता है, लेकिन संधि काल वीरगाथा काल को नहीं कहा जाता। संधि काल वीरगाथा काल को नहीं कहा जाता। ठीक है, तो इस प्रकार से इनमें से कौन सा आदिकाल के लिए नहीं दिया गया नाम? संधि काल। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का पहला कवि किसे मानते हैं? राहुल सांकृत्यायन जी हिंदी का पहला कवि किसे मानते हैं? ए लुईपा, बी सरहापाद, सी शालिभद्र सूरी और डी चंद वरदाई। तो राहुल सांकृत्यायन ने क्या किया, संख्या बताइए सिद्धों की चौरासी और नाथों की संख्या बताई नौ। तो राहुल सांकृत्यायन जी हिंदी का पहला कवि जो है सरोज वज्र, सरहापाद जिनका नाम है सरोज वज्र को मानते हैं, सरहापाद को मानते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो राहुल सांकृत्यायन जी ने हिंदी का पहला कवि सरहापाद को माना है, सरोज वज्र को। सरहापाद का समय राहुल सांकृत्यायन जी के अनुसार क्या है? विकल्प ए सातवीं सदी, विकल्प बी दसवीं सदी, विकल्प सी तेरहवीं सदी, विकल्प डी चौथी सदी। विकल्प ए सातवीं सदी। अरे अरुण भैया, भैया यार बच्चे बोल रहे हैं क्लास चल भी रही कि नहीं, तो क्या लिंक भेजी कि नहीं भेजो उनको?
तो इस प्रकार से दोस्तों सातवीं सदी का समय था सरहापात। इनमें से कौन जैन धर्म का संबंध किस कवि से नहीं है? इनमें से जैन धर्म का संबंध किस कवि से नहीं है? ध्यान देना, जैन धर्म का संबंध किस कवि से नहीं है? A Swayambhu, B Dhanpal, C Joindu, D Vidyapati. चूंकि दोस्तों डी विद्यापति, विद्यापति आदिकाल के श्रृंगारी कवि हैं, जैन धर्म से उनका संबंध नहीं। स्वयंभू, धनपाल और जोइंदु जैन धर्म से संबंधित कवि। खालिक बारी, खालिक बारी किसकी रचना है? बाहर है। खालिक बारी किसकी रचना है? A Abdul Rahman, B Rahim, C Khusro, D Raskhan. तो इस प्रकार से बात करें तो उत्तर इसका है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने खालिक बारी, पहेलियां, दो सखुने, मुकरिया पुस्तक लिखी। ठीक है, आगे बढ़े। एक भी बच्चों ने जवाब नहीं दिया। ये बच्चे बोल रहे हैं आज क्लास नहीं है क्या, तो लिंक भेजी कि नहीं?
चलिए
मैं सिर्फ रिकॉर्ड कर दिया मैंने, बढ़िया रहा, नहीं तो आधा घंटा। चलिए आगे बढ़े। तो खालिक बारी के रचयिता है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने खालिक बारी, पहेलियां, दो सखुने, मुकरिया लिखी।
भविष्यत कहाँ के रचनाकार है? यह रचना अभी दूसरी बार रिपीट हो रही है, धनपाल। भविष्यत कहाँ के रचयिता कौन है? धनपाल। स्वयंभू नहीं, खुसरो नहीं, जो इंदु नहीं, धनपाल। भविष्यत कहाँ किसकी रचना है? धनपाल। ए उत्तर सही। खड़ी बोली हिंदी में रचना करने वाला पहला कवि कौन? खड़ी बोली हिंदी में रचना करने वाला पहला कवि कौन? A Maithili Sharan Gupt, B Amir Khusro, C Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh, D Mahavir Prasad Dwivedi. तो खड़ी बोली हिंदी में रचना करने वाले पहले कवि है अमीर खुसरो। ठीक है, आगे बढ़े तो खड़ी बोली हिंदी में रचना करने वाला पहला कवि अमीर खुसरो। इनमें से कौन सा ग्रंथ शिलाओं पर लिखा है? प्रबंध चिंतामणि, चर्यापद, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, राउरवेल। इनमें से कौन सा ग्रंथ शिलाओं पर लिखा है? तो ए विकल्प प्रबंध चिंतामणि, बी चर्यापद, सी उक्ति व्यक्ति प्रकरण और डी राउरवेल। उत्तर है डी राउरवेल। ये राउरवेल चंपू काव्य आपका, जो मैं बता चुका हूं आपको कल भी, और ये रोड़ा कवि का, किसका है? रोड़ा का। ठीक है, चलिए इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक तेईस का डी। मैथिली हिंदी में रचित गद्य रचना का नाम बताइए। मैथिली हिंदी में रचित गद्य रचना का नाम बताइए। A Varna Ratnakar, B Raurvel, C Prakrit Pingalam, D Padmavati. Padavali. तो चूंकि विद्यापति की रचना है पदावली, और विद्यापति जी जो है वो मैथिल कोकिल कहलाते हैं, मैथिली भाषा में उन्होंने रचना लिखी, तो इस प्रकार से मैथिल कोकिल उनकी प्रसिद्ध रचना। रोकूं क्या? ठीक, चलिए आगे बढ़े। हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास जो ग्रंथ है वो किसने लिखा? A doctor Shiv Kumar Mishra, B Govind Trigunayat, C Ganpati Chandragupta और डी रामकुमार वर्मा। तो हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास ग्रंथ के लेखक है डी उत्तर सही है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वीराज रासो को आप किस वर्ग में रखेंगे? पृथ्वीराज रासो को आप किस वर्ग में रखेंगे? ए विकल्प राजनीतिक महाकाव्य, बी विकल्प सांस्कृतिक महाकाव्य, डी विकल्प, सी विकल्प श्रृंगार गाथा और डी वीर गाथा। तो पृथ्वीराज रासो दोस्तों एक वीर गाथात्मक ग्रंथ है। विकल्प जो उत्तर है आपका डी, वीर गाथा। पृथ्वीराज रासो में सर्वाधिक विवादित पक्ष क्या है? भाषिक संरचना, ऐतिहासिकता, चरित्रांकन, प्रबंधात्मकता। तो इस प्रकार से पृथ्वीराज रासो में सर्वाधिक विवादित जो पक्ष है वो है बी, ऐतिहासिक, क्योंकि ये महाकाव्य कुछ काल्पनिक भी, कल्पना का पुट भी इसमें दिया गया है। तो इस प्रकार से पृथ्वीराज रासो में सर्वाधिक विवादित पक्ष ऐतिहासिकता है। इनमें से किस रासो काव्य में श्रृंगार रस की प्रधानता है? श्रृंगार रस किसमें अधिक है? श्रृंगार रस किसमें ज्यादा है? ध्यान दें, पृथ्वीराज रासो वीरगाथात्मक काव्य है, बी परमाल रासो वीरगाथात्मक काव्य है, बीसलदेव रासो, बीसलदेव रासो में श्रृंगार प्रियता है। बीसलदेव रासो नरपति नाल्ल की रचना है, जिसमें विग्रहराज चतुर्थ, राजस्थान के विग्रहराज चतुर्थ के बारे में वर्णन किया गया। हम्मीर रासो ये भी वीर गाथात्मक काव्य है। तो इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक 28 का दोस्तों उत्तर है सी, बीसलदेव रासो एक श्रृंगार रस की इसमें प्रधानता है। रासो शब्द जरूर है लेकिन श्रृंगार का वर्णन अधिक है।
इन इतिहास लेखकों में से सबसे प्राचीन रचना कृति किसकी है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, विकल्प बी गणपति चंद्र शुक्ल, विकल्प सी शिव सिंह सेंगर, विकल्प डी मिश्र बंधु। तो दोस्तों इन इतिहास लेखकों में सबसे प्राचीन जो रचना है वो है आपकी शिव सिंह सेंगर। शिवसिंह सरोज की, शिवसिंह सेंगर की शिवसिंह सरोज। उत्तर आपका सी। रीति काल का दूसरा नाम क्या है? रीति काल को हम क्या कहते हैं? ए मध्यकाल, बी श्रृंगार काल, सी उत्तम काल, डी इनमें से कोई नहीं। तो रीति काल को कहा जाता है श्रृंगार काल। मध्यकाल की भी यदि मैं बात करूं तो उसको कहा जाता है उत्तर मध्यकाल। उत्तर मध्यकाल को ही हम क्या कहते हैं? श्रृंगार काल कहते हैं। राहुल सांकृत्यायन द्वारा संपादित दोहा कोश में किस कवि की रचनाएं हैं? राहुल सांकृत्यायन जी द्वारा संपादित दोहा कोश में किस कवि की रचनाएं संपादित है? A Sarapada, B Luipa, C Gorakhnath, D Jalandharnath. तो चूंकि राहुल सांकृत्यायन जी ने ही दोहा कोश के बारे में बताया कि दोहा कोश जो रचना है वो सरापाद की, तो उत्तर इस प्रकार ए। आदिकाल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए? आदिकाल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए? ए विकल्प जैन साहित्य, बी रासो साहित्य, सी नाथ साहित्य, डी सिद्ध साहित्य। तो आदिकाल में चरित काव्य जो है सबसे ज्यादा जैन साहित्य में रचे गए। किस साहित्य में? जैन साहित्य। विकल्प उत्तर ए। भला हुआ जो मारिया बहिणी म्हारा कंतु, लज्जे जंतु वैसी अहजु भग्गा घर एंतु। भला हुआ जो मारिया बहिणी म्हारा कंतु, हे सखी अच्छा हुआ जो मेरा प्रीतम, मेरा पति युद्ध भूमि में लड़ते हुए मारा गया, यदि वो लज्जेज लज्जेज तू वयस्य अहज्जु भग्गा घरेंतु, यदि वो भागकर युद्ध भूमि से भागकर घर आ जाता तो मैं अपनी समवयस्का सम उम्र की सखियों को क्या मुंह दिखाती। यह दोहा किसने अपने ग्रंथ में उद्धृत किया है? तो भला हुआ जो मारिया बहिणी हमरा कंतु, लज्जेज तू वयस्य अहज्जु भग्गा घरेंतु, ये हेमचंद्र जी ने लिखा है। ठीक है, उत्तर है इसका हेमचंद्र। चरित काव्य किस छंद में अधिक लिखे गए? विकल्प है दोहा, चौपाई, कवित, पद या पदधरी। तो चरित काव्य दोस्तों सबसे ज्यादा लिखा है दोहा और चौपाई। किसमें लिखा है? दोहा और चौपाई। जैन साहित्य में राम कथा किस नाम से स्वयंभू द्वारा लिखी गई? जैन साहित्य में राम कथा किस नाम से स्वयंभू द्वारा लिखी गई? A Ramcharit, B Mahapuran, C Paumchariv, D Ramchandrika. Paumchariv, ठीक है, स्वयंभू द्वारा जो लिखी गई है वो पौमचरिव है अपभ्रंश भाषा में, और इन्होंने ही कृष्ण काव्य लिखा रिट्ठनेमी चरिव नाम से अपभ्रंश। रामचंद्रिका आपकी केशवदास की है, महापुराण पुष्पदंत का है। अपभ्रंश का वाल्मीकि किस कवि को कहा जाता है? अपभ्रंश का वाल्मीकि किस कवि को कहा जाता है? A Pushpadant, B Abdul Rahman, C Swayambhu, D Ram. तो अपभ्रंश का वाल्मीकि स्वयंभू को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? स्वयंभू को कहा जाता है। ढोला मारू रादोवा के रचयिता कौन है? A Swayambhu, B Ram Singh, C Kushal Prakash, Kushal Prakash, D Kushal Labh. तो ढोला मारू रादुआ के राइटर है दोस्तों कुशल लाभ। कौन है? कुशल लाभ। तो ढोला मारू रादुओ के रचयिता कुशल लाभ है, उत्तर है डी। इनमें से बीसलदेव रासो के रचयिता कौन है? A Jagnik, B Chandbardai, C Narpati Nal, D Bhatt Kedar. Narpati Nal. Bisaldev Raso, अभी मैंने आपको कहा बीसलदेव रासो नरपति नाल्य की रचना है, श्रृंगार प्रिय रचना है, ये चर्चा हम कर चुके हैं पूर्व के प्रश्न।
अवधूत मत, अवधूत मत किसका पर्यायवाची शब्द है? ए सिद्ध संप्रदाय का, बी नाथ संप्रदाय का, सी बौद्ध संप्रदाय का, डी सूफी संप्रदाय का। अवधूत मत नाथ संप्रदाय का नाम किसका है? नाथ संप्रदाय का नाम है। प्राकृत पेंगलम, प्राकृत पेंगलम किस विषय पर केंद्रित रचना है? ए काव्य शास्त्र, बी छंद शास्त्र, सी न्याय शास्त्र, डी दर्शन शास्त्र। तो प्राकृत पेंगलम दोस्तों छंद शास्त्र पर है, क्योंकि जो पिंगल है, पिंगल मुनि ने छंद शास्त्र पुस्तक लिखी, पिंगल पिंगल। तो प्राकृत पेंगलम छंद शास्त्र की पुस्तक है जो कि पिंगल मुनि ने लिखी। तो इस प्रकार से दोस्तों आज हमने हिंदी साहित्य के आदिकाल की 40 प्रश्नों की चर्चा की। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में हम जो चर्चा करने वाले हैं वो करने वाले हैं भक्ति काल की। तो आप भक्ति काल को पहले से ही पढ़ लीजिए, जिससे कि आपको प्रश्न के उत्तर समझने में सहूलियत होगी। तो चलिए दोस्तों, कल मुलाकात करते हैं। सभी अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।